नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं raunak और आप देख रहे हैं रणतंत्र। और ये वाली कहावत सुनी आपने कि रेगिस्तान में पानी और टीम इंडिया की कप्तानी सबको नसीब नहीं होती। <laughs> एक सेकेंड, ये कौन सी कहावत है? हमने तो नहीं सुनी। हाँ, सुन भी कैसे सकते हो, अभी अभी बनाई है। <laughs> एक सेकेंड, कुल मिलाकर बात यही है कि एक सौ तीस करोड़ की आबादी वाले देश में सोलह लोगों की टीम चुनी जाती है क्रिकेट में। उसमें से ग्यारह लोग मैदान पर खेलने उतरते हैं और इनमें से भी कोई एक ही ऐसा होता है जिस पे तैंतीस करोड़ देवी देवताओं की एक साथ कृपा बरसती है, तब जाकर वो कैप्टन बनता है। हमने कितने ऐसे खिलाड़ी देखे जो बहुत लंबे टाइम तक इंडिया के लिए खेले लेकिन उन्हें कप्तानी का लड्डू खाने को नहीं मिला। वहीं कुछ ऐसे थे जिनको कप्तानी मिली लेकिन उनको सूट नहीं करी। इस लिस्ट में सचिन तेंदुलकर का नाम यकीनन सबसे ऊपर आएगा। कुछ प्लेयर्स ऐसे भी हैं जो कैप्टन तो बने लेकिन उनकी कप्तानी इतनी टेम्पररी थी जितनी कोरोना के बाद हमारी जिंदगी में खुशियां। इस लिस्ट में सुरेश रैना, गौतम गंभीर जैसे खिलाड़ियों का नाम आता है। ये सब कप्तान तभी बने जब या तो धोनी को चोट लगी या फिर उनका जिम्बाब्वे जाकर खेलने का मन नहीं हुआ। कप्तानी की स्ट्रगल इंडियन टीम में आज तक चल रही है। रोहित शर्मा भी फिलहाल कप्तानी तभी करते हैं जब विराट कोहली अवेलेबल नहीं होते। वो तो भला हो टीम इंडिया की बेंच स्ट्रेंथ का, जिसकी वजह से दो टीमें बन गई हैं। और अब शिखर धवन भी श्रीलंका के खिलाफ बतौर भारतीय कैप्टन डेब्यू करने को तैयार है। खैर, कप्तान चाहे कोई बने ना बने, लेकिन इस तरह की खबरें आप कम ही देखते होंगे कि जब कोई बड़ा खिलाड़ी ये बोल दे कि वो कैप्टन बनना चाहता था लेकिन बन नहीं पाया। ऐसे ये खिलाड़ी का दर्द छलक गया है और उसी पर आज की वीडियो हमने बनाई है। लेकिन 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 अगर आपका दर्द इस बात से छलक रहा है कि आप विदेश की यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ना चाहते हैं लेकिन कहां जाएं, क्या पढ़ें समझ नहीं आ रहा है, तो आपका भाई आपके लिए ए टू जेड सोल्यूशन लेकर आया है। अगर आप विदेशों की दिग्गज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करना चाहते हो तो लेवरेज एड्यू फुल हेल्प करेगा आपकी इसमें। इसके बारे में मैंने आपको पहले की वीडियोस में भी बताया है। लेकिन कई लोग ये बोलते हैं कि भैया फॉरेन जाके पढ़ने का मन किसका नहीं है, लेकिन रोकड़े का इंतजाम कहां से होगा, क्या बैंक लूटना पड़ेगा क्या? भैया पढ़ाई करने के लिए जज्बा चाहिए, बैंक डकैती वाला टैलेंट नहीं। पांच करोड़ की स्कॉलरशिप अनाउंस करी है लेवरेज एड्यू ने स्टूडेंट्स के लिए। पांच करोड़, जी हाँ, मतलब आप कंट्री का नाम तो बोलो, कनाडा जाना है, यू एस जाना है, यू के जाना, हर कंट्री की यूनिवर्सिटी में लेवरेज एड्यू ने एडमिशन सिक्योर कराया है। लेकिन आप में से कई सारे लोग यही पूछेंगे कि इंडिया में बैठे बैठे कैसे पता चलेगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी में जाके कोर्स करना है। तो भैया लेवरेज एड्यू के पास कोर्स फाइंडर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप ए आई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कोर्स ढूंढकर अप्लाई कर सकते हो, मेंटोर से पर्सनलाइज करियर गाइडेंस ले सकते हो, दो सौ पचास ढाई सौ से ज्यादा यूनिवर्सिटी से कनेक्ट कर सकते हैं। करना बस इतना है कि डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक डाला है, जी हां, और उस लिंक पर क्लिक करके मैंने भी इसे पर्सनली चेक किया है। क्या करना है, उस लिंक पर आप भी क्लिक करो, कंट्री चूज करो, कौन से देश में जाना है आपको, फिर वहां बैचलर या मास्टर्स पे क्लिक करना है। ये चूज किया, उसके बाद आपको अपनी एकेडमिक डिटेल्स फिलअप करनी है और फट से सारे ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगे। ऐसे ही ऑप्शंस, जी हां, ऐसे ही ऑप्शंस दो हज़ार सात में सिलेक्टर्स के पास भी थे लेकिन उन्होंने चुने नहीं। हम बात करें Yuvraj Singh की, जी हां, वापस से क्रिकेट पे आ चुका हूं, लेवरेज एड्यू के बारे में आगे बताऊंगा। Yuvraj Singh जिन्होंने थोड़े दिन पहले एक इंटरव्यू में यह कहा है कि उन्हें उम्मीद थी कि भारतीय टीम की कमान उन्हें सौंपी जाएगी, लेकिन मिल गई वो धोनी को।
जैसा कि हमने आपको बताया कि बात दो हज़ार सात की है। राहुल द्रविड़ की कप्तानी में इंडिया बांग्लादेश से हारकर वर्ल्ड कप से बाहर हो गया था। टीम में सचिन, सहवाग, राहुल, युवराज, धोनी जैसे दिग्गज थे। जब ये टीम हारकर वापस आई तो देश में जबरदस्त गुस्सा था। कई खिलाड़ियों के घर पर पत्थर भी फेंके गए। ऐसे में इंडियन क्रिकेटर्स को वैसे ही एक ब्रेक चाहिए था जैसे हमको मंडे के दिन ऑफिस से चाहिए होता है। वर्ल्ड कप के बाद दो महीने का इंग्लैंड दौरा था, उसके बाद टीम इंडिया को साउथ अफ्रीका और आयरलैंड जाना था और फिर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी कम से कम एक महीना लेके जाता। टी ट्वेंटी क्रिकेट तो वैसे भी उस वक्त पर वैसे ही इग्नोर किया जाता था जैसे जिम की फीस भर देने के बाद हम लोग जिम को इग्नोर कर देते ना भाई साहब। टीम इंडिया के first choice captain Rahul Dravid T twenty cricket खेलना ही नहीं चाहते थे, इसलिए टी ट्वेंटी में टीम इंडिया की कप्तानी की बागडोर वीरेंद्र सहवाग संभाल रहे थे, जिन्होंने बतौर कप्तान सिर्फ एक ही मैच खेला था। लक्ष्मण, गांगुली, सचिन, द्रविड़, इन सब ने यह फैसला किया कि ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल नहीं खेलेंगे। ऐसे में सिलेक्टर्स के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी आई कि वो एक नई नवेली टी ट्वेंटी टीम तैयार करें और उसे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलने साउथ अफ्रीका भेजें। उथप्पा, रोहित शर्मा, पीयूष चावला जैसे प्लेयर्स को मिलाकर एक टी ट्वेंटी टीम बनाई गई। युवराज को लगा कि उनकी फॉर्म और वो सीनियर हैं, इस बेसिस पर उनको कैप्टन बनाया जाएगा, लेकिन टीम जब अनाउंस हुई तो उनका धप्पा हो गया भाई साहब। सिलेक्टर्स ने माही mahendra singh dhoni को कैप्टन बनाया। यह बात थोड़ी अजीब थी क्योंकि धोनी ने टीम इंडिया के लिए दो हज़ार चार से क्रिकेट खेलना शुरू किया था, जबकि युवराज का डेब्यू सन दो हज़ार में ही हो गया था। लेकिन एक बढ़िया टीम प्लेयर की तरह युवी भैया ने इस फैसले के खिलाफ कोई बगावत नहीं करी और mahendra singh dhoni की कैप्टनसी में खेलना जारी रखा। आपको याद दिला दें कि दो हज़ार सात वही वर्ल्ड कप है जिसमें इंग्लैंड के खिलाफ एक ही ओवर में युवराज ने छह छक्के मारे थे। फाइनल में टीम इंडिया के जीतते ही माही का सितारा बुलंद हो गया और यह तय हो गया कि आने वाले टाइम में कैप्टन यही बनेंगे। इतने सालों बाद युवराज का कप्तानी वाला दर्द छलका है। यहां हम आपको यह बात याद दिला दें कि उन्हें धोनी से कोई गिला शिकवा नहीं है। धोनी से खुन्नस खाने का काम उनके पिता योगराज जी का है। युवी तो बस ये बता रहे थे कि उन्हें लगता है कि वो कैप्टनसी डिजर्व करते थे, लेकिन उनको मिली नहीं। दुख तो भैया हमें भी है कि युवराज कभी गंभीर या रैना जैसे मेकशिफ्ट कैप्टन भी नहीं बन पाए, लेकिन निदा फाजली साहब तो बहुत पहले ही ये कह गए हैं कि कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, कभी जमीन तो कभी आसमान नहीं मिलता। लेकिन कोई बात नहीं युवी ब्रो, आपने इंडिया को दो दो वर्ल्ड कप जिताए हैं, दो दो। सिर्फ कैप्टनसी न मिलने से आपके कद पर कोई असर नहीं पड़ेगा। हम आपके फैन थे, हैं और आगे डबल रहेंगे। और अगर आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, आपको भी लगता है कि आप फॉरेन यूनिवर्सिटीज के फैन हैं, वहां जाकर आपको विदेश में पढ़ाई करनी है, तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके लेवरेज एड्यू के कोर्स फाइंडर से यह पता लगा सकते हैं कि कौन सा कोर्स करने पर आप कैप्टन बन सकते हो। जी हाँ, I mean विदेश में स्टूडेंट बन सकते हो। बाकी Yuvraj Singh को कैप्टन बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था, ऐसे टॉपिक पर आप लोग तो भर भर के कमेंट करते हो और कल तो हमने पोल भी किया था, रिजल्ट आपके सामने होगा, उस पोल को जाकर देखिए। बाकी हमारे चैनल को भी भर भर के सब्सक्राइब करना, Facebook पर देख रहे हो तो पेज को लाइक करना, instagram और टेलीग्राम पे भी राम राम जरूर बोलना। अपना ख्याल रखना, जल्दी मिलते हैं एंड जय हिंद।